हलो दोस्तो आईए शुरुवात करते हैं आपके इतिहास के पाठे इटे मन के तता अस्तिया हरपप सभ्यता के भाग दोतुक भाग दोको दोस्तो पिछली वीडियो में हमने हरपप सभ्यता के एक सफर के शुरुवात की थी आज उसी सफर को आगे भड़ाते हैं दोस्तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे उस समय में रहने वाले लोगों के बीच समाजिक भिनताओं के बारे में उसके बाद हम शिल्प उत्पादन के विशे में जानकारी प्राप्त करेंगे आंत में हम जानेंगे कि उस समय व्यपारिक संभन कैसे थे दोस्तो इस संस्कृति के बीच समाजिक और आर्थिक भिन्ताओं को जानने के लिए पुरा तत्वे विदों ने कई सारी विधियों का इस्तिमाल किया जिसमें से पहली विदी है शवधान दोस्तो आप मिस्त्र के पिरामीडों से शायत परिचित होंगे ये पिरामेड हडपा सभ्यता के समकालीन थे दोस्तो इन में से कई पिरामेड राज के शवधान थे जहां बहुत सी मात्र में धन वे संपत्ति पाई गई है दोस्तो हडपा स्थलों में मिले शावधानों में आमतोर पर मृत्तकों को गड़ों में दफनाया जाता था कभी-कभी शवधान गड़त की बनावट एक दूसरे से भिन होती थी कुछ स्थानों पर गर्ट की सथों पर एटों की चिकनाई की गई थी और कई जगा पर सिर्फ मिट्टीस में ही लोगों को दफनाया गया था दोस्तो ये विविदताई समाजिक बिनताओं को दर्शाती है दोस्तो कुछ कबरों में मृद्भान तथा आभूशन मिले हैं जो एक ऐसी मान्यता की और संगेत करते हैं कि इन वस्तूओं का प्रियोग मर्नो परांत भी किया जा सकता है दोस्तो महिला और पुर्श दोनों की ही कबरों से आभूशन प्राप्थ हुए हैं इसका अर्थ यह है कि पुर्श भी इस समय पर आभूशन पहना करते थे दोस्तो कहीं कहीं पर मृत्तकों को तांबे के दर्पनों के साथ दफनाया गया था परन्तु हम कुल मिला कर यह कह सकते हैं कि हरप्प सभ्यता के निवासियों का मृत्तकों के साथ बहुमुल्ले वस्तुए तफनाने में विश्वास नहीं था दोस्तो समाजिक भिंताओं को पहचानने की एक अन्यविदी है ऐसी पुरा वस्तुओं का अध्यन जिनने पुरा तत्विविद मोटे तोर पर उप्योगी तथा विलास की वस्तुओं में व्रगी करते हैं दोस्तो पहले वर्ग में रोज मर्र में उप्योग में आने वाली वस्तुओं समिल लेते हैं जिनहें पत्थर तथा मिट्टी जैसे समाने प्रधार्टों से बनाया जाता था जैसे की मृत्भान, चक्किया, सुया तथा ज्यावा दोस्तो कीमती तधा विलास की वस्तुओं में ऐसी वस्तुओं शामिल थी जो दुरलब हो, महंगी हो ऐसे पदार्थों से या जटिल तकनीक से बनी हो दोस्तो मेहंगे पदार्तों से बनी दुरलव वस्तुए केवल हडपा या मोहन जोदडों जैसी बड़ी वस्तियों में पाई गई हैं दोस्तो इसके अलावा इस सभ्यता में सोना दुरलव था और यह माना जाता है कि आज की ही तरह सोना उस समय भी कीमती था दोस्तो चलिए अब जानते हैं उस समय के लोगों ने कैसे शिल्प बनाए थे दोस्तो इस तस्वीर में पीतल से बनी एक प्रसित मुर्ति है जिसका नाम टांसिंग गर्ल है यह मोहन जोदारों में पाई गई थी दोस्तो इस तस्वीर में प्रीस्ट किंग नाम की मुर्ति को दिखाया गया है और दोस्तो ये तस्वीर दिखाती है टेरा कोटा और पत्थर से बनी मुर्तियों को दोस्तो आखिर में यह एक मोहर की तस्वीर है जिसे पशुपती मोहर कहा जाता है दोस्तो ऐसा माना जाता है कि यह मोहर भगवान शिव को दिखाती है दोस्तो जैसे कि आज की समय में भारत के कई सारे शित्र शिल्प उत्पादन के लिए जाने जाते हैं ऐसे ही हडपा सभ्यता में चानो दारो एक छोटी सी बस्ती शिल्प उत्पादन के लिए जानी जाती थी जो की हडपा से बहुत छोटी थी दोस्तो यहां के लोग मन का बनाना, शंक को काटना, धाटू पे काम करना, मोहर का निर्मान करना ऐसे काम किया करते थे दोस्तो यह लोग यह काम करने के लिए पत्थर, क्रिस्टल, क्वार्ड्स, तामा, सोना, खोल, टेरकोटा जैसी सामकरी का इस्तिमाल किया करते थे दोस्तो इस समय में कई अकार के शिल्प पाए जाते हैं जैसे डिस्क के अकार के, बेलनकार के और गोलकार के आभूशन दोस्तो इस समय के लोग पीस, पॉलिश और ड्रीलिंग जैसी तकनीक का इस्तमाल शिल्प उतपादन के लिए किया करते थे दोस्तो ब्रिल करने के कई सारे ओजार, चानूदारो, लोधल और धोला वीरा में पाए गए हैं चले दोस्तो अब ऐसी जगहों के बारे में जानते हैं जहां से इन्हें कच्चा माल प्राप्त होता था दोस्तो क्योंकि शिल्प उतपादन की सारी बस्तिया नदियों के पास थी तो मिट्टी स्ताने रूप से उन्हें उपलब्ध हो जाती थी दोस्तो पत्थर, लकड़ी और धातो जैसी चीजों की खरीद बाहरी शेत्रों से की जाती थी दोस्तो नाकेश्वर और बाला कोट नदी के पास थे और शंक से बने पदार्थ बनाने के लिए शिल्प उतपादन के बड़े केंद्र थे शोटु हाई जो अफगानिस्तान में था वो कीमती पत्थरों के लिए जाना जाता था दोस्तो राजिस्तान की खेतडी और कुछ रात के कुछ शेत्र धातों के लिए जाने जाते थे दोस्तो जैसा की हमने अब भी जाना की हडपा के लोग दूर दूर के शेत्रों से कच्छे माल को उपमंगाते थे तो चलिए अब देखते हैं उनके व्यपारिक संबंद किस प्रकार के थे दोस्तो इस शेत्र में व्यपार जादतर सामाकरी धातू शिल्प आधी के व्यपार के लिए होता था दोस्तो यह व्यपार अनाच के साथ विनीमे प्रणाली के द्वारा किया जाता था दोस्तो बेलकारी के टेराकोटा मॉडल इस जगर से प्राप्थ हुए हैं जिससे यह माना जाता है कि माल और लोगों के परिवाहन में बेलकारी का इस्तिमाल किया जाता था दोस्तो यह भी माना जाता है कि नदी मार्ग से भी व्यपार किया जाता था और सिंदु नदी व्यपार मार्ग का सबसे बड़ा केंडर थी क्योंकि बहुत से शिल्प उत्पादन बस्तिया सिंदु नदी के ही किराने पाई गई है दोस्तो इस जगे से एक मुहर भी पाई गई है जिस पर नाओ का चित्र अंकित है दोस्तो इससे यह पता चलता है कि लोग समुंद्र के मार्ग से भी व्यपार किया करते थे यानि कि तट्ये मार्ग का भी यहां इस्तिमाल किया जाता था दोस्तो हडपा सभ्यता के व्यपारिक संभन उपु महादीब के भी बाहर से थे दोस्तो यहां दक्षिन भारत से सोनी का व्यपार किया जाता था और यह भी संभावनाई है कि तामबा ओमान से लाया जाता था दोस्तो ओमान में हडपा सभ्यता का एक जार पाया गया है जो की काली मिट्टी द्वारा बनाया गया है दोस्तो मेसोपोटामिया के स्थलों पर हडपा की मोहरे, तोल, पासा, माला, मन के आदी मिले हैं जिनसे यह पता चलता है कि मेसोपोटामिया के साथ भी हडपा के विपारिक संभन थे दोस्तो मेसोपोटामिया के कुछ ग्रंथ हडपा सभ्यता का जिक्र मेलूह नाम से करते हैं जिसका मतलब है नाविकों की भूमी दोस्तो आज इस वीडियो में हमने हडपा सभ्यता में पाई जाने वाले समाजिक बिंताओं का अवलोकन किया हमने हडपा सभ्यता के शिल्प उत्पादन के बारे में जाना और वहां के व्यबपारिक संभन्थ को भी जाना दोस्तो मैं आशे करते हूँ आपको ये वीडियो लेक्चर समझ आया होगा इसे और अच्छे से जानने और समझने के लिए अपनी पाठे पुस्तक पारते इतिहास के कुछ विशे भाग एक से इस पाठ को जरूर बढ़े दोस्तो अगली वीडियो में हम हडपा सभ्यता की मुहर, लीपी और वजन के बारे में जानेंगे उसके बाद हम प्राचीन प्राधी करन को समझेंगे और अंत में हडपा सभ्यता के पतन या अंत के बारे में जानेंगे